एस्पी में शिवपाल यादव की वापसी को लेकर मुलायम की अपेल क्या पिता मुलायम सिंग की अपेल मानेंगे अखिलेश यादव लोग सब चनाव में मिली करारी हार के बाद सही एस्पी संगरक्षक मुलायम सिंग यादव पूरी तरह से सक्री हो गए है वो बीते कई दिनों से अपने बेटे और पार्टी के मौझूदा अध्यक्ष अख्लेश यादव संग बैठ के कर रहे हैं मुलायम सिंग जिस तरह से सक्री हो गए हैं उससे साथ है कि आने वाले दिनों में S.P. में कई एहम बदलाव देखने को मिल सकते हैं इसी कड़ी में मुलायम ने अपने बेटे अख्लेश से बड़ी अपील की है दरसल मुलायम सिंग यादव युवा नेताओं के साथ साथ अनुभवी नेताओं को तरजह देना चाते हैं पुचाते हैं कि पार्टी के सीनियर नेता भी निरनाएक पैसला लेने में शामिल हो मुलायम ने अख्लेश को सला दी है कि गैर यादव नेताओं को पार्टी से फिर जोड़ना शुरू करें साथ ही इस धार्ना को खत्र करने की कोशिश करें कि एस पी सिर्फ यादव की पार्टी है इसके अलावा उन्होंने अख्लेश से कहा है कि पिछले दो सालों में जिन नेताओं ने पार्टी छोड़ दी थी उनकी वापसी सुनिश्चित की जाए सूत्रों की माने तो उन्हों को यह एसास हो चुका है कि एस पी की सियासी जमीन पूरी तरह से खिसक चुकी है और कहीं न कहीं इसहार का ठीकरा अख्लेश यादव के सिर्फ ओड़ा जा रहा है यही वजह है कि लोग सबचनाव में निराशा हाथ लगने के बाद अख्लेश ने जब अपने पिता की और तो मुलायम ने भी उने पुराने नेताओं को साथ लाने की सलहा दे डाली इसका असर भी होता दिखाई दे रहा है खबर है कि अख्लेश चल थी पार्टी कारेकरताओं के लिए अपने दर्वा से खोलेंगे और बिना किसी अपॉइंट्मेंट के उनसे मुलाकात भी करेंग सीटे आई हार का सिलसला 2019 लोग सब अचनाओं में भी जारी रहा बियास पी संगड़ बंदन करने के बावजोद एसपी केवल पांस सीटों पर ही कबजा कर सकी कुल मिलाकर एसपी का सियासी किला पूरी तरस से ध्वस्त हो चुका है ऐसे में देखने वाली बात होगी कि अपनी पिता की अपेल मानते हैं या नहीं इंडिया निउस वाइरल की रिपो